तो हे गाइस, मैं हूं KKZ, आप देख रहे हैं मेरा channel KKz Productions Surface। तो आज की इस वीडियो में बात करूंगा कि कैसे आप अपने फिंगरप्रिंट्स का अपने फिंगरप्रिंट को कैप्चर कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने फिंगरप्रिंट को आप कैसे कैप्चर करेंगे, कैप्चर करके रख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना मंत्रा डिवाइस कनेक्ट करना पड़ेगा और मंत्रा डिवाइस के जितने भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन वगैरह का काम है वो सब करना पड़ेगा आपको, ठीक है। यदि आप मंत्रा डिवाइस चला रहे हैं तभी आप इस इस काम को कर सकते हैं आप, ठीक है। तो सबसे पहले मंत्रा डिवाइस आप कनेक्ट कर लें, उसका इंस्टॉलेशन वगैरह कर लें। यदि आपने इंस्टॉल वगैरह नहीं सीखा है तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो को जाके देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो यहाँ पर आपको सिंपली तरीके से सी ड्राइव में जाना पड़ेगा। सी ड्राइव में जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपके पास जो प्रोग्राम फाइल है, प्रोग्राम फाइल के अंदर जाना पड़ेगा। प्रोग्राम फाइल के बाद आपको मंत्रा, ठीक है, एक्चुअल में हम लोग यूज़ क्यों करेंगे, ठीक है, ये बताना चाहता हूँ मैं। जैसे आप अपना जैसे अपना आप फिंगरप्रिंट जो है उसको कॉपी करके रख सकते हैं, ठीक है, कॉपी करके रख सकते हैं, स्कैन करके कॉपी करके रख सकते हैं। और ये हम तब यूज़ करेंगे जब हो सकता है कि हम कोई बैंकिंग सेक्टर का काम कर रहे हैं, बैंक बीसी चला रहे हैं, डीजी पे चला रहे हैं, और हो सकता है कि उस समय हमारा अंगूठा काम ना करे, ठीक है, अंगूठा काम ना करे। यदि आप एक सी एस सी वेली वगैरह हैं और आपका अंगूठा बैंकिंग का काम करते हैं, यदि उस टाइम होता है क्या है कि कभी कभी हमारा अंगूठा काम नहीं करता है, ठीक है, वहाँ पर कुछ फटने जैसा हो जाता है या कुछ हो जाता है, तो उस समय आधार ऑथेंटिकेशन के समय हमें कुछ प्रॉब्लम होती है, ठीक है, अपना, तो उस समय आप अपने फिंगर का कैप्चर करके सेव करके रख सकते हैं और उसका एक प्रिंट निकलवा के आप अपना कभी भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। आप अपना जनरली यूज़ कर सकते हैं अपने काम के लिए। यदि आपका ऑथेंटिकेशन वगैरह का काम है, आप अपना खुद का काम करते हैं, आप अपना सेंटर चलाते हैं और आपका हो सकता है उस समय फिंगर काम ना करे, तो उस समय आप उस फिंगर का यूज़ कर सकते हैं जिससे कि आपका काम चलता रहे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को आगे लेके चलते हैं। तो आप यहाँ पर सिंपली तरीके से सी ड्राइव में जाएं और यहाँ पर प्रोग्राम फाइल के ऊपर जाएं और जो मंत्रा का जो स्पेशल फोल्डर है उसके ऊपर क्लिक कर दें। और यहाँ पर सिंपली तरीके से जो इसका एम एफ एस हंड्रेड वाला फोल्डर है उसके अंदर जाएं और ड्राइवर वाले ऑप्शन पे जाएं। ड्राइवर वाले ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपका जो, आ, जो एम एफ एस हंड्रेड टेस्ट वाला फोल्डर है उसके अंदर चले जाएं और यहाँ पर जाने के बाद सिंपली तरीके से यहाँ पर देख सकते हैं आ, मंत्रा एम एफ एस हंड्रेड टेस्ट वाला ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कर दें, ठीक है। और क्लिक करने के बाद देखिए आपका मंत्रा डिवाइस कनेक्शन में होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर देखिए आपका मंत्रा डिवाइस जो है यहाँ पर रीड कर लिया है और यहाँ पर सिंपली तरीके से देखिए यहाँ पर स्टार कैप्चर पे क्लिक कर दें। जैसे स्टार कैप्चर पे क्लिक करेंगे आपके मंत्रा डिवाइस पे लाइट आ जाएगा और यहाँ पर सिंपली तरीके से आप अपना अंगूठा टच कर दें। जैसे अंगूठा टच करेंगे देखिए आपका यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट है वहाँ पर आपको दिखाई दे चुका है, ठीक है। तो आप क्या करें, इस फिंगरप्रिंट्स को आप कैप्चर करके रख लें, ठीक है, जेपीजी फॉर्म में कैप्चर करके रख लें, ठीक है। मैं आपको कैप्चर करके दिखाता हूँ। यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर है, देख सकते हैं यहाँ पर लाइट शॉट करके है, स्क्रीन लाइट शॉट करके है। इस सॉफ्टवेयर को आप इंस्टॉल कर रहे हैं। यदि आपको नहीं पता है सॉफ्टवेयर के बारे में तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो आप यहाँ पर सिंपली तरीके से देख सकते हैं, यहाँ पर है, यहाँ पर मैं सिंपली तरीके से क्लिक कर लूँगा और क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद देखिए मैं इसको क्रॉप कर दूंगा, ठीक है। और क्रॉप करके यहाँ पर मैं देखिए सेव अस का ऑप्शन है, सेव अस पे क्लिक कर दूंगा और डेस्कटॉप पे ही फिंगर करके नाम सेव कर दूंगा, ठीक है। ये देखिए, ठीक। और यहाँ पर सेव करने के बाद यहाँ पर सिंपली तरीके से सेव कर दूंगा। तो आप देखिएगा वो जेपीजी फॉर्म में जो आपका फिंगर है वो कैप्चर हो चुका है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसे आप क्लोज करना चाहे तो क्लोज कर दें, अदरवाइज फिर से आप कैप्चर करना चाहते हैं तो स्टार्ट कैप्चर कर लें, फिर से आपका फिंगर आ जाएगा यहाँ पर। उसके बाद उसको सॉफ्टवेयर के थ्रू, लाइट शॉट सॉफ्टवेयर है, देखते हैं यहाँ पर लाइट शॉट सॉफ्टवेयर के थ्रू इसे प्रॉपर क्रॉप करके इसे सेव करके रख लें जेपीजी फाइल में। और यदि आपका यूज़ हो चुका है तो आप इसे एग्जिट करके बाहर भी हो सकते हैं, ठीक है। एग्जिट होकर बाहर होंगे तो देखिए यहाँ पर जो आपका फिंगरप्रिंट्स है यहाँ पर जेपीजी फॉर्म में सेव हो चुका है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए जेपीजी फॉर्म में है और यहाँ पर मैं ओपन करके भी आपको दिखा देता हूँ। देख सकते हैं आपका जेपीजी फॉर्म में आपका जो फिंगरप्रिंट है यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। और यदि आप अभी मेरा सॉफ्टवेयर यहाँ पर देख सकते हैं थोड़ा सा प्रॉब्लम कर रहा है इसी के चलते, वरना आपका जो फिंगर डाटा है वो यहाँ पर भी आपका पूरा जेपीजी फाइल में यहाँ पर सेव होना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो भी आप स्कैन करेंगे वो जेपीजी फाइल में आपका सेव होते जाएगा, ठीक। तो इसी तरीके से आप अपने फिंगरप्रिंट को कैप्चर करके रख सकते हैं और जिस समय आपका अंगूठा काम नहीं करेगा उस समय आप उसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। अपना नॉर्मली एक फिंगरप्रिंट्स बना के अपना आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपके जो काम है वो चलते रहेंगे, ठीक है। जैसे क्या होता है कभी-कभी, कभी-कभी अंगूठा काम नहीं करता है, फिंगर में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, तो उस समय आप इसको सेव करके रखें और उस समय आप अपना यूज़ कर सकते हैं और अपना सेंटर वगैरह का काम जो है ईजिली तरीके से कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे लगता है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टेड वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।